दोस्तों, आज मेरे घर पर रिश्तेदार आ गए जिनको खांसी और जुकाम थी। ऐसी सब्जी मुझे बनाना था जिससे उनकी खांसी जुकाम दूर हो जाए और जो उनके बच्चे हैं उनको खांसी जुकाम ना हो, क्योंकि जुकाम जो है छींक से फैल जाता है। अगर आपके घर में किसी के जुकाम है तो आपके भी जुकाम हो सकता है। इसलिए मैं आपके लिए बहुत ही मज़ेदार सब्जी लेकर आया हूँ, सिर्फ लहसुन की सब्जी। इसे आप खाएंगे तो महीनों आपके जुकाम और खांसी नहीं होगी। और सर्दियों में तो इसे आपको एक महीने में एक बार ज़रूर खाना चाहिए सब्जी को, जिससे आपको सर्दी नहीं लगेगी, ना खांसी होगा, ना जुकाम होगा। तो सबसे पहले लहसुन को अच्छी तरीके से धुल के साफ़ कर लिया गया है, फिर प्याज काट लिया गया है, फिर अदरक और लहसुन और हरा मिर्चे को जो है सिलबट्टे में पीसा जा रहा है, क्योंकि मिक्सी जो है नहीं चलेगी, लाइट चली गई है, तो इसलिए सिलबट्टे में इसे पीस लेंगे और पीसने के बाद इसे हम लोग अलग रख देंगे। सारी तैयारी हो चुकी है, बस थोड़ा सा ग्रेवी के लिए यहाँ पर टमाटर, लगभग दो टमाटर देसी खट्टे वाले। अब लाइट आ गई है, मिक्सी में से बिल्कुल पीस लिया गया है बारीक। इसके बाद एक कढ़ाई लिया गया है, इसमें जो है तेल डाल दिया मैंने। तेल डालने के बाद इसमें जो लहसुन अच्छी तरीके से हम लोगों ने धुले थे, ध्यान रखना है कि जो है इसके पीछे वाले डंठल को नहीं तोड़ना, वरना लहसुन अलग अलग हो जाएंगे। अब इसे हम लोग सरसों के तेल में फ्राई करेंगे। ये देखिए अच्छी तरीके से इसे हम लोग फ्राई करेंगे। इसके पीछे वाले डंठल को आपको नहीं हटाना है, ध्यान रखना है, वरना लहसुन अलग अलग हो जाएंगे। ये देखिए अब इसे फ्राई कर लिया गया है। धीरे धीरे ये बिल्कुल कमल का फूल हो जाएगा। ये देखिए जब फ्राई हो जाएगा तो ये जो है इसकी जो कलियाँ हैं ये अलग अलग हो जाएंगी। ये देखिए बिल्कुल खिल गई हैं, इसका मतलब ये परफेक्ट भून चुका है। इसे हम लोग अलग निकाल लेंगे, ज़्यादा इसे लाल नहीं करना है। अब बचे हुए तेल में जीरा डाल देंगे और जीरा डालने के बाद खड़े मसाले, खड़े मसाले डालने के बाद जो प्याज हम लोगों ने बारीक काटा था इसे इसमें डाल देंगे और डालने के बाद इसे आपको पता ही है ब्राउन होने तक भूनना है। ये देखिए धीरे धीरे ये ब्राउन होना प्याज चालू हो चुकी है। अब इसमें जो हम लोगों ने पेस्ट बनाया था सिलबट्टे पर लहसुन और मिर्चे और अदरक का, इसमें डाल देंगे और डालने के बाद लगभग तीस से चालीस सेकंड तक भूनेंगे। फिर जो टमाटर का पेस्ट हम लोगों ने बनाया था इसे भी इसमें डाल देंगे। टमाटर को पकने में लगभग एक मिनट का समय लगेगा, धीमी आंच में इसे पकाएंगे। जब ये टमाटर हमारा तेल छोड़ने लगेगा इसका मतलब परफेक्ट भून चुका है। फिर इसमें हल्दी पाउडर, हल्दी पाउडर डालने के बाद इसमें ढेर सारा धनिया पाउडर डाल दिया जा रहा है। धनिया पाउडर डालने के बाद कश्मीरी लाल मिर्च पाउडर, फिर इसमें थोड़ा सा हम लोग एक चम्मच बेसन डाल देंगे। इससे ग्रेवी हमारी इसमें सौंधापन आएगा और गाढ़ी बनेगी। ये देखिए इसे जो है बेसन को भून दिया जा रहा है मसालों के साथ। इसके बाद जो हम लोगों ने लहसुन फ्राई किया था इसे इसमें डाल देंगे। ये देखिए ग्रेवी में इसे डाल दिया गया है। इसके बाद हम लोग को पानी डाल देना है। पानी डालने के बाद इसे अच्छी तरीके से मिक्स करेंगे और मिक्स करने के बाद इसमें स्वादानुसार हम लोग को नमक डालना है। नमक डालने के बाद सिर्फ इसे ढककर पकाना है। ये देखिए स्वाद के अनुसार इसमें नमक डाल दिया गया है। फिर इसे हम लोग ढककर पकाएंगे। जब ढककर ये पक जाएगी सब्जी तो ये खाने के लिए रेडी हो जाएगी। दोस्तों लहसुन हमारे स्वास्थ्य के लिए बहुत ही ज़्यादा लाभदायक होता है। अगर आपकी पाचन शक्ति कमज़ोर है, अपच है, तो इसे आप खा सकते हैं। ये हमारे शुगर को कंट्रोल करता है, ब्लड प्रेशर को जो है कंट्रोल करता है, जोड़ों को दर्द को ख़त्म करता है। सेहत के लिए बहुत ज़्यादा फ़ायदेमंद है। इसके एक नहीं एक हज़ार फ़ायदे हैं। तो इस सब्जी को आप बनाकर खा सकते हैं, बहुत ही फ़ायदेमंद होती है सेहत के लिए। ये देखिए खाने के लिए रेडी हो चुकी है। इसे आप रोटी, पूरी, पराठे, चावल जिसके साथ मन करे, बच्चे, बूढ़े बूढ़े सभी को बनाकर खिला सकते हैं। मैं इसी तरीके से आपके लिए ढेर सारी वीडियो लाने वाला हूँ। तब तक आप खुश रहें, स्वस्थ रहें और मस्त रहें। वीडियो पसंद आए तो लाइक और शेयर जरूर करें।